जै हो, subscribe the channel and press the bell icon, would never miss updates from Charamangal प्रश्त है कि दुनिया में जो तीशी लोग हमें कहते हैं कि अभी गुरु इस इस इस्थान पे है तो आपका भला होगा, अभी फला इस्थान पे पहुँच गया तो आपका बुरा होगा, तो जैन दरम में इसके संबन में कुछ आता है क्या, देखो, धरम जो है न, वो किल व्यक्या कर सकता है, धरम हो या कोई भी जानकार व्यक्ति हो, वेशे की व्यक्या करेगा, और जो व्यक्ति गति स्टेट्मेंट्स है न, वो आपको पर्टिकुलर टाइम में पर्टिकुलर जोतिशी देगा, और पर्टिकुलर जोतिशी जो दे रहा है न, वो उस सब्जेक को आपके साथ रिलेठ करके दे रहा है इसको ऐसे समझो कि आप बिमार किन कारणों से होते हो और किन कारणों का निवारन कहेदो तो आप सुष्ट हो सकते हो यह व्याख्या एक सामानय चेकित्साशासर कर देगा लेकिन अब आपको कौन सी बिमारी है उस बिमारी के लिए आपको पहले डाइगनोस करवाना पड़ेगा, वो एक डॉक्टर के पास जाके करवाना पड़ेगा, और डॉक्टर आपकी पूरी डाइगनोस के बाद में वो चार्ट शीट देखे बताएगा, कि अब आपको यह यह टैबलेट लेने की जरूरत है, अब हम परसनल बात नहीं करते हैं, हम तो क्या 尖ासर जश्रका विज्ञान बताते हैं, ठटऄ एध्या, क्या कर रहा है? परम विज्ञान बता रहा है, कि आपकी जिन्दिगी में, जितने भी ड्रय है, नक्षत्र है, वो सब बात की बात है, सबसे पहला आपका नक्षत्र ग्रय सूर्य, चंद्र, राजा आप खुदो आप अपने आपको सम्यक दिशा में रखोगे तो बाकी सारी चीजे सम्यक गतिमान होगी आप अपने आपको मिथ्या दिशा में ले जाओगे तो बाकी सारी चीजे आपके लिए उस रूप में गतिमान होगी धरम तो परम विज्ञान बता रहा है अब उस परम विज्ञान के आगे जो छोटी-छोटी साखाए है न वो यह बताती है कि भी तुम्हारे को यह बिमारी है तो इसका कारण यह है वो लोग अल्टीमेट नहीं बता रहे वो लोग छोट पिमारिया और उसका उपार को बता रहे है अब तुम्हें लगता है कि आरे मेरको बुखार आया तो मुझे यह मैटासिन लेनी चाहिए या क्रॉसिन लेनी चाहिए या पराशिता मुल लेनी चाहिए यह बात किसी जैन धर में लिखिये की नहीं लिखिये तो भया मैं कहूंगे जैन धर में तो नहीं लिखा क्रॉसिन लो पराशिता मुल लो बुखार आवे तो कौन सी दवाई लो किसी जैन शास्त्र में नहीं लिखा है अब आप लोगे की नहीं लोगे? लोगे? और जब बिमार होगे और दवाई खाओगे तो पूछने जाओगे क्या है कि हमारे जैन दरम में ऐसी शास्त्र में तो नहीं लिखाए पैरा सिता मुल लेना चीए कि नहीं लेना चीए? और हम बड़े विचित्रा आदमी है किस सवाल को कहा ले जाते? अब भूग लगी है तो चावल खाओ, दोसा खाओ, रोटी खाओ, बाजरा खाओ, मक्का खाओ, तुमारी मर्जी भूग लगी है तो पेड भरलो लेकिन कहोगे, जैन दर्म में कहा लिखा है, बाजरा खाना की मक्का खाना तो भाई या जैन दर्म है, तो कहीं नहीं लिखा बाजरा खाना की मक्का खाना तो फिर मत खाओ तो ऐसा तो नहीं नहीं खाओगी खाओगी तुसे बोग लगती है, तो उसका उपाय होता है ओके इदेन धरम बताता है, ऐसा भी नहीं कह रही है, आपको समझाने के लिए कह रही हूँ बाकी हकी कि तो धरम को इसे बातों से कोई लेना देना ही नहीं है तो धरम अध्यात्मिक होता है और आपकी जो कोशे लें, बोड़े सांसारी के सांसारी के सवालों के जवाब तो अध्यात्म आपकी जाके पूछोगे कि धरम जोके लिखा है, जो दो बच्चे पेदा करने चाहिए, दीन करने चाहिए तो धरमे कही दिने लिखा है आपकी मर्ची तब कुछ नहीं ढूड़ने गए थे, हम बेताल मेल की questions उठा उठा करके, एक दूसरे को जोड़ देते हैं, और सोचते हैं, बड़ा बड़ा शंका है, हमारे मन में तो जेन दर्म में कहा लिखा है, वास्तु के बारे में, अरे जेन दर्म के यही बाते बताने बेटा था गया कोई भी धर्म, और फिर हर चीज का शास्त्र अलग-अलग होता है, तो जिस चीज का आपको ज्ञान करना है, उस चीज के शास्त्र के मूल अर्थों तक जाओ ना, गहना, स्टेडी करो, भृत्वम करती नहीं, हम तो एक पत्ती लेकर आते हैं, फिर एस एक पत्ती को मैच कर मिलती है, अगर इतने सारे पेड़ों के साथ मिलती है, तो पत्ती राइट है, अरे भया, वो पत्ती जिस पेड़ की है, उसी तक रख लो, वो उस पेड़ की भी बाकि सारी पत्तियों के साथ नहीं मिलने वाली है, क्योंकि वो उस पेड़ की भी एक पत्ती है, और एक पत्त सारी पत्तियों से नहीं मिलती समझ गए मेरी बात को बुरा लगा तो श्रबान जय हो